Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करने वाले हैं RPF Trade test के बारे में। जी हाँ दोस्तों, RPF Trade test 2019। जी हाँ दोस्तों, आपका जो पता है कि एनएसएल सहायक भर्ती चल रही है और इसका एक्सपीरियंस वीडियो हमारा ट्वेंटी एट्थ है। जी हाँ दोस्तों, हम ऑलरेडी आपको दो से तीन दिन के बाद ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं because of कि हमने काफ़ी स्टूडेंट से जो है बात किया, जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनकी खोज में थोड़ा समय लग जाता है। दोस्तों आपको पता है कि छः सौ तीन सौ स्टूडेंट्स में से सिर्फ दो या तीन स्टूडेंट सेलेक्ट हो रहे हैं, यानी कि दो सौ स्टूडेंट्स में से तीन सिलेक्शन, तो आपको पता है कितना टफ कंपटीशन है और साथ ही हमारे लिए भी कितना टफ है कि इन स्टूडेंट्स को खोजना। तो लेकिन दोस्तों हमने काफ़ी जो है स्टूडेंट्स खोजने के बाद हमें दो से तीन स्टूडेंट्स ऐसे मिले जिनका सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, तो हमने उनसे जाना कि आपने कितना समय लिया अपने ट्रेड टेस्ट के लिए, ताकि आपको जो है कुछ उनसे सीखने को मिले। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपको सारा जो एक्सपीरियंस है वो आपको उन स्टूडेंट्स से सीखने को मिल रहा है जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं। जी हाँ दोस्तों, जो पास हो चुके हैं तो उन्होंने क्या काम किया, उनसे कितना काम लिया जाता है, ये आप भी जान जाएंगे क्योंकि इनमें कुछ ट्रिक्स है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों आरपीएफ से संबंधित जितना भी एक्सपीरियंस वीडियो है सब कुछ आपको यहाँ पर स्मार्ट नौकरी चैनल पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं क्या स्टार्ट करता हूँ दोस्तों कि आपको डॉक्यूमेंटेशन क्या होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हमारे सारे वीडियोज़ में जो है मैंने आपको हमेशा बताया है ताकि हमारा हर एक नया व्यूवर्स उसे ये ना लगे कि वीडियो में कोई चीज़ कंप्लीट नहीं है, उसे सब कुछ सीखने को मिल जाए सिर्फ एक वीडियो से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले दोस्तों आपको आपका एडमिट कार्ड लेके जाना है साथ में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और कंपलसरी है। जी हाँ दोस्तों, एडमिट कार्ड आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। बिना एडमिट कार्ड के तो आपको पता ही है कि आपको एंट्री ही नहीं मिलेगी। इसलिए सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है, आपके एडमिट कार्ड का आपको एक दो जेरॉक्स कॉपी भी रखना है। जी हाँ दोस्तों, समटाइम्स ऐसा होता है मिसमैच हो जाए या फिर कहीं गुम जाए तो आपके पास एक दूसरी कॉपी उसकी ज़रूर हो। अब बात करते हैं दूसरी चीज़। दूसरी चीज़ वो ये है कि आपके पास जो है आपका एजुकेशन। जी हाँ दोस्तों, एजुकेशन का जो है दसवीं, जी हाँ दोस्तों दसवीं या बारहवीं, इनमें से कोई भी एक चीज़ आपकी चलेगी, लेकिन उसमें से एक चीज़ जो आपको इंपॉर्टेंट है बताना, जैसे कि अगर आपके पास दसवीं का सर्टिफिकेट है और उसमें आपका जो डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है उसका डेट ऑफ बर्थ और आपका admit card date of birth दोनों अगर मैच नहीं होगा तो आपको जो है बाहर कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आपका जो एडमिट कार्ड पे जो डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ जो है आपके मार्कशीट पे मेंशन होना चाहिए। इस बात को बहुत ध्यान से सुनिए दोस्तों, क्योंकि काफ़ी जो है स्टूडेंट्स जो है तो बता रहे थे कि सर ये इसमें काफ़ी दिक्कत हो रही थी, किसी का जो है डेट में मिस्टेक हो रहा है तो भी उन्हें बाहर कर दिया जाता है, पहले बैठा दिया जाता है, बाद में फाइनली उन्हें कह दिया जाता है कि आपका जो है रिजेक्ट हो चुके हैं। तो ये चीज़ को आप फोकस कर लीजिएगा। बाई चांस कोई एडमिट कार्ड ऐसा होता है हमारे पास जो हमारे पास आइडेंटिटी कार्ड होता है, जैसे कि हमारा आधार कार्ड हुआ, पैन कार्ड हुआ, या फिर आप ड्राइविंग लाइसेंस समझ लीजिए, किसी चीज़ में हम कहीं मिस्टेक बाई कर देते हैं तो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। डॉक्यूमेंटेशन आपको बहुत ओरिजिनल और बहुत सटीक रखना है। अब आ जाते हैं हम तीसरी चीज़। तीसरी चीज़ हमारी क्या इंपॉर्टेंट है, वो है जाति प्रमाण पत्र यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर काफ़ी दिक्कत ये होती है कि आपको जो है ये नहीं पता कि सेंट्रल फॉर्मेट में चाहिए आपको और आपके पास जो सर्टिफिकेट है वो है आपका स्टेट गवर्नमेंट का, यानी कि आपके राज्य का। लेकिन दोस्तों आपको ये चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि आपके राज्य का अगर वो है और वो सेंट्रल में वो कास्ट में जो है दिया गया है छूट तो आपको मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आरपीएफ भी यहाँ पे आपको एक रियायत दे रही है कि आपको जो है सिलेक्शन के टाइम पे कोई भी इशू नहीं कर रहे हैं, वो आपको समय दे रहे हैं, बीस से पच्चीस दिन का समय दिया जाता है। जितने समय में आपके स्टेट में जो है सर्टिफिकेट बन के तैयार हो जाता है उतना समय आपको एक्स्ट्रा दिया जाएगा कि आप जो है आरपीएफ का जो कास्ट जो आप कास्ट सर्टिफिकेट जो लगाने वाले हैं, क्योंकि इसमें कई कैटेगरी है जैसे कि एससी, एसटी, ओबीसी, तो ये सब जो कास्ट है, ये तीनों कास्ट या फिर ईडब्ल्यूएस में जो भी आपके पास है, तो इन जो भी कास्ट आपका होगा उसका जो आप सर्टिफिकेट लाएंगे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की फॉर्म में होना चाहिए, फॉर्मेट में। तो ये चीज़ हो गई आपकी कास्ट सर्टिफिकेट की। अब बात करते हैं अब हमारे ट्रेड टेस्ट सेंटर पे जाने की। तो जी हाँ दोस्तों, आपको जो है जो भी आपका सेंटर है, चाहे वो कपूरथला हो चाहे दिल्ली हो, आपको जो है एक दिन पहले वहाँ पे विजिट करना है। तो अगर आप कपूरथला में हैं तो दोस्तों आपके लिए एक चीज़ ये है कि आपको वहाँ पे गुरुद्वारा मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हमारे काफ़ी स्टूडेंट ने हमसे बताया कि सर गुरुद्वारा में जो है आप सजेस्ट कीजिए, बाकी के स्टूडेंट्स वहाँ पे जाकर रुकिए, आपको ज़्यादा पैसा जो है खर्च नहीं होगा आपका, आपको सिर्फ और सिर्फ आपके नॉर्मली यूज़ जो आप करते हैं आपको सिर्फ वही पे करना हो, क्योंकि गुरुद्वारे में आपको आसानी से रहने के लिए जगह मिल जाती है, वहाँ अच्छी तरह से व्यवस्था है, जैसे पंखा, लाइट, सारी सुविधाएँ आपको मिलेगी, खाना भी मिलेगा आपको। तो इन सब प्रकार से चीज़ों से आपको क्या है, काफ़ी चीज़ आपका जो है बचत हो जाएगी। काफ़ी स्टूडेंट जो है दिक्कत होती है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है, और जो दूर दूर से आते हैं उन्हें दिक्कत होती है नई जगह रूम लेने के लिए। तो ये सब चीज़ें आपकी जो है दूर हो जाएगी अगर आप गुरुद्वारा में स्टे करते हैं या फिर रुकते हैं। तो ये चीज़ आपकी दूर हो गई कि आपको स्टे करने का कोई इशू नहीं होगा, यानी कि आप आसानी से जो है अपने टेस्ट सेंटर पर एक दिन पहले भी विजिट कर सकते हैं। आसानी से अपने बॉडी को रिलैक्स कीजिए, ताकि जितना आराम आपकी बॉडी करेगी उतना आपका माइंड भी फ्रेश होगा, और नए माइंड फ्रेश के साथ आप नए दिन पे अपना ट्रेड टेस्ट सेंटर पे जाइए और वहाँ पे अपना ट्रेड दीजिए। तो ये चीज़ आपके लिए मैं इसलिए बताता हूँ दोस्तों ताकि आपको ये चीज़ों को समझदारी हो कि कोई भी एग्ज़ाम क्लियर करने का ज़रूरी ये नहीं कि आप सिर्फ माइंड से शॉप हैं। जी नहीं, आपको जो है फिजिकल के साथ साथ माइंड का भी जो है दोनों जो चुस्त, जिसे दुरुस्त कहते हैं हम कि चुस्त और दुरुस्त होना चाहिए, तो वो यही चीज़ होती है कि आप फिजिकल के साथ कितना फिट हैं और उतने के साथ अपना माइंड कितना आपने शार्प रखा है। तो ये दोनों चीज़ें तब होती हैं जब आपकी बॉडी को भी जो है रिलैक्स होता है, यानी कि वो एकदम फ्री माइंड में होती है, एकदम अच्छे, जो उसे कहते हैं ना कि अगर आप खटे हुए आठ घंटा काम करके अगर आते हैं और उसके बाद मैं आपसे कहूँ कि सर आप मुझे जो है पेपर दीजिए दस नंबर या पचास नंबर का आप मुझे पेपर दीजिए, तो आप देखिए उसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे, भले ही वो आपका जो है आता हो, क्योंकि आपकी बॉडी जो है जवाब दे चुकी होती है। तो आपको खाना बनाना जानते हैं कि ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं है वाटर कैरियर का, जिसका ट्रेड है उनके लिए बता रहा हूँ कि खाना बनाना बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। आप ही को पता है कि आपने काफ़ी प्रैक्टिस किया है, वहाँ पर जाने वाला हर एक स्टूडेंट जो है वो काबिली जो है काबिल है उसके कि उसे ये जॉब मिलनी चाहिए। बट यहाँ पर जो है काबिल की बात नहीं है, यहाँ पे है कि आपके पास स्पेशल स्किल क्या है, यानी कि आपके पास स्पेशल चीज़ क्या है जिसके लिए आप जो है उस जॉब को डिज़र्व करते हैं। यानी कि आपको पता ही होगा, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, 200 में से 300 स्टूडेंट जो तीन स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाते हैं, यानी कि 200 में से तीन स्टूडेंट्स, आप समझ सकते हैं कि 90 से लेके पंचानवे लोगों में से मात्र एक बच्चा जो है सेलेक्ट हो रहा है। तो बाकी के क्या बच्चे के पास टैलेंट नहीं है? जी नहीं, उनके पास भी उतना ही टैलेंट है, बट उनका कहीं ना कहीं स्मार्ट वर्क जो है रह जाता है, जिसकी वजह से उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो यहीं पे आपको इस वीडियो में यही सब सीखने को मिलता है दोस्तों। आप जितने वीडियोस देखते हैं उन वीडियो में ये सीखिए कि आपको क्या सीखने को मिला है। सभी को पता है रोटी बनाने के लिए आटा सानना है, उसके बाद उसको सेकना है, उसे अच्छे फुलाना है, ये सब तो आपने हर वीडियो में देखा है। बट मेन मोटो क्या है आपका, स्पेशल स्किल्स क्या है आपके पास, कितना तेज़ी से आप काम करते हैं, कितना ज़्यादा काम करते हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं अब ट्रेड सेंटर पे क्या होता है। वहाँ पे कांस्टेबल बैठेगा, वहाँ पे आपको एक कांस्टेबल मिलेगा जो आपका डॉक्यूमेंट चेक करेगा। उसके बाद जो है आपको बैठा दिया जाएगा एक रो में, समझ लीजिए ये रो है, इस प्रकार आपको बैठा दिया जाएगा। हर रो में कुछ स्टूडेंट्स होंगे। तो जिस दिन के लिए आपका टेस्ट रहेगा, जैसे कि आप अगर नौ तारीख है तो कल दस है, परसों ग्यारह, बारह, जो भी दिन तारीख पे आपका जो है सेंटर पे रहेगा वहाँ पे आप जाएंगे। तो वहाँ पे जो टोटल इकट्ठा होते हैं स्टूडेंट, जैसे चार सौ, साढ़े चार सौ आप मान लीजिए, इतने स्टूडेंट का एक साथ तो होगा नहीं, इसलिए क्या करते हैं उन्हें डिवाइड करते हैं, बीस, पच्चीस, ज़्यादा नहीं करते, पच्चीस से बीस के आसपास में रहता है, मोस्टली तो बीस ही कर रहे हैं, फिर भी ज़्यादा स्टूडेंट्स हो जाएंगे तो उन्हें पच्चीस में करना पड़ता है। तो ये बीस और पच्चीस स्टूडेंट में आपको बांट दिया जाएगा। अब बांटने के बाद क्या हो रहा है, आपको जो है फिर से बांटा जा रहा है बैच में, बैच वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, इसी प्रकार जो है बैच वाइज आपको बांट दिया जाता है। अब बैच वाइज डिवाइड करने के बाद अब आपको क्या किया जाएगा, बुलाया जाएगा कि आपको अंदर आना है, जो हॉल आपका दिया जाएगा, जो हॉल में जिसमें आपका जो है होने वाला है सब कार्यक्रम वाटर कैरियर का। तो उसके बाद हो जाएगा आपको बुलाया गया बैच वन। चलिए आप बैच वन में हैं तो बैच वन में जितने भी बीस स्टूडेंट्स हैं सबको बुलाया जाएगा। उसके बाद आपको पता है वहाँ पे जो है एक सामने एक टेबल होगा जहाँ पे जो है कुछ सब्जियाँ रखी होंगी, इसी प्रकार कॉलम कर करके देख लीजिए, बकेट हो चाहे वो बॉक्स बना के रखे हों, आपको जो है कोई भी चीज़ आपको मिल सकती है। तो ये हो गई। तो आपको जो है ये बकेट में या फिर आप जो बॉक्स में जो मानी आपको सब्जियां रखी हैं इसी, इसी प्रकार, वो आपसे पूछेंगे कि इन सब्जियों के नाम बताइए आप, तो आपको जो है सभी के नाम पता होना चाहिए, उनके यूनिक नाम। जी हाँ, आपको आपके स्टेट में या फिर आपके लोकेलिटी में क्या कहते हैं उससे उन्हें कोई मतलब नहीं दोस्तों। आपको जो है इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं या फिर आप स्कूल में जानते होंगे बच्चों को जो है सब्जियों के नाम पढ़ाने के लिए एक चार्ट मिलता है, पाँच रुपये या छः रुपये जो भी मिलता हो, आप वो चार्ट पेपर ख़रीद के लाइए, उसे अपने दीवार पे चिपकाइए और रोज़ उसे प्रैक्टिस कीजिए कि देखिए कौन सा सब्जी का नाम क्या है, कैसी दिखती है, क्योंकि वहाँ पर आपको जो है ओरल जो है आपसे पूछा जाएगा। और यहाँ पर भी अगर आपने नाम जो है नाम बताने में मिस्टेक किया या फिर नहीं बता पाए तो आपको सीधा बाहर कर दिया जाएगा, आपको दूसरा राउंड में जाने ही नहीं दिया जाता, जो होता है आपका वाकई ही स्किल टेस्ट, यानी कि जो आपको खाना बनाने के लिए कहा जाएगा या आटी रोटी। तो आपको जो है पहला राउंड पार करना होता है, वो होता है ओरल का, जिसमें आपको सब्जियों के नाम, अब ये सब तो चीज़ें हो गई कि आपको सब्जियों के नाम हो गए, उसी में दो चीज़ और है दोस्तों, एक चीज़ और ऐड कर देते हैं हम उसमें, जो है मसाले। जी हाँ दोस्तों, आपको मसालों के नाम जो है पता होना चाहिए, क्योंकि मसालों के नाम आपसे पूछे जा रहे हैं तो आपको मसालों के नाम पता होना चाहिए। और साथ ही दोस्तों इस चीज़ पे फोकस कीजिएगा कि आपको खड़े मसाले और पीसे मसाले, यानी कि दोनों ही प्रकार के मसाले वहाँ पे रखा होगा इस प्रकार बॉक्स बना के, और उस बॉक्स में जो है आपको सिर्फ क्या किया जाएगा, आपको सिर्फ टच करने के लिए दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कि आप टच कर सकते हैं लेकिन उसे आप सूंघ नहीं सकते। तो ये जो कॉलम मैं आपको गोल गोल बता रहा हूँ ये सब मसाले हैं, यहाँ पे आपको मसाले रखे होंगे और आपसे पूछे जाएंगे। तो दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि हमसे सब्जियों के पूछे जाएंगे कि ये मसालों की, तो ये रैंडमली हो रहा है, मतलब कभी आपसे दस को बीस स्टूडेंट्स बटे हुए हैं बैच वन में, उनमें से दस को अगर एक तरफ से एक एग्जामिनर जो है, एक कांस्टेबल जो है एक तरफ से सब्जियों के नाम पूछ रहा है तो दूसरा कांस्टेबल वहाँ से बाकी के दस बच्चों से मसालों के नाम पूछ रहा है। तो यानी कि आपको दोनों ही बताना पड़ सकता है दोस्तों, क्योंकि ये बात श्योर नहीं है। वैसे आपको सिर्फ एक ही बताना होगा वहाँ पे, लेकिन ये बात आपको ही पता है कि आपका नंबर सब्जियों में लगेगा या मसालों में लगेगा, ये बात कोई नहीं जानता। यानी कि आपको दोनों ही चीज़ें पता होना चाहिए। मसालों के नाम वो आपको छूने को दिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप उसे टेस्ट नहीं कर सकते और सूंघ नहीं सकते, यानी कि उसे देख सकते हैं और हाथ से टच कर सकते हैं, बस इतना ही आप कर सकते हैं मसालों में, और कुछ नहीं कर सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट ने मैसेज किया था कि सर हमें सूंघने को दिया जाएगा तो हम बता सकते हैं ये धनिया है, ये मिर्च पाउडर है, जो भी है, मसालों के नाम बता सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं साफ-साफ कि यहाँ पर आपको सिर्फ टच करने और देखने को ही मिलेगा, मसाले हैं या सब्जियाँ हैं, उसके ऊपर आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें जब आप पास कर लेते हैं तब आप एंट्री करते हैं अंदर ट्रेड टेस्ट के लिए। तो वहाँ पर आपको जो है हर चीज़ रखी होगी एक टेबल पे, सभी के लिए जो है एक, जैसे हम मास्टर शेफ देखते होंगे कुकिंग क्लासेस वगैरह यूट्यूब पे, तो देखे होंगे कैसे वहाँ पे सब सामान रखे होते हैं, भट्टी है, गैस है, तो वो सब सामान होगा खाना बनाने का जितना भी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले जैसे रैंडमली पूछा जाता है, मतलब कि आप जो है कि आप आटा सानिए, दस बच्चों को दे दिया जाएगा कि आप आटा सानिए।
अब एक मिनट का समय मिलेगा आपको, 100 ग्राम आपके पास आटा होगा और एक कटोरी या थाली जो भी आप लेते हैं, आपको पता है 100 ग्राम आटा ज़्यादा नहीं होता, तो आप नॉर्मल कटोरी में भी ले लेंगे तो भी हो जाएगा। अब आपको 100 ग्राम आटा जो है लेना है, उसमें जितना आप पानी मिला सकते हैं, क्योंकि आपको जो है आटा सानने के लिए कहा गया, इसका अर्थ ये होता है कि आपका जो आटा हो वो रोटी बनाने योग्य हो, यानी एग्जामिनर अगर आपका एग्जामिन करेगा यानी चेक करेगा आटा, तो उसे ये पता चलना चाहिए कि हाँ इन्होंने क्या गीला साना है, सूखा साना है, उन्हें इस बात का अनुभव है कि हाँ इससे रोटी बन सकती है या इससे रोटी नहीं बन सकती। तो आप जितना आटा सानते हैं, जितना पानी मिलाते हैं, इस बात को आप भी श्योर हों कि आप ये मत सोचिए कि काफ़ी मैंने यूट्यूब पे चैनल्स पे देखा कि आप 10 सेकेंड या 15 सेकेंड 30 सेकेंड में लोग आटा सान ले रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं दोस्तों कि आप 30 सेकेंड में सान ले रहे हैं तो आपको जो है बहुत ज़्यादा मतलब मार्क्स मिल जाएंगे या फिर आपका जो सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। बिल्कुल मत ऐसा करना। आप आटा जितना भी आपको समय दिया गया है सुफिशेंट होता है, उतने ही सफिशेंट जो भी समय होता है आपके पास उसे आपको पूरे समय में काम करना है। ऐसा नहीं कि आप ज़्यादा स्पीड के चक्कर में आप अपने आटे को गीला कर लेते हैं या ज़्यादा सूखा कर लेते हैं। इन चीज़ों को ध्यान दीजिए कि आपको रोटी बनाने योग्य जो है एग्जामिनर जो है आपका चेक करेगा और आपको जो है इस बात का संतुष्टि होना चाहिए कि हाँ वाकई मेरा आटा ऐसा है कि इससे रोटी बनाई जा सकती है। तो ये काम हो गया आपका आटा सानने का। तो आपको समय का समझ अंदाज़ा मिल चुका होगा, आपको एक मिनट का जो है लगभग समय मिलेगा पूरा और इस 60 सेकंड में आपको जो है अपना आटा सानना है। अब ये हो गई हमारे आटा सानने के बाद। अब बात करते हैं रोटी बनाने की। रोटी बनाने में आपको क्या करना है दोस्तों, रोटी आपको मोटी नहीं बनानी है ज़्यादा। जी हाँ दोस्तों, नॉर्मल रोटी बनाइएगा, ज़्यादा मोटी रोटी मत बनाइएगा, क्योंकि एग्जामिनर जो है काफ़ी लोगों को सिलेक्शन जो है इसी वजह से काट दे रहा है कि आपकी रोटी बहुत ज़्यादा मोटी हो जा रही है, तो रोटी मोटी मत बनाइएगा। अब रोटी के बाद जो है आपको उसको दूसरी चीज़ ये है कि उसको गोल होना ज़रूरी है। आप ये मत सोचिए कि इसे आप मतलब तिरछा वगैरह पराठा के टाइप कुछ भी आप जैसे आप घर पे बनाते हैं उस प्रकार नहीं, क्योंकि आपको जो है एक रोटी बनानी है, गोल रोटी बनानी है। आप कुछ उसमें नया नहीं कर सकते कि सर मैं ऐसी ही रोटी बना सकते हैं, इससे भी बहुत फास्ट होता है वगैरह वगैरह, तो ऐसा कुछ मत कीजिएगा। आपको जो जो स्टैंडर्ड जिसे हम कहते हैं ना, स्टैंडर्ड एक माप दिया जाता है कि स्टैंडर्ड की रोटी का एक माप दिया कि रोटी गोल होनी चाहिए, मीडियम होनी चाहिए, रोटी पूरी तरह से पकी होनी चाहिए और वो फूली होनी चाहिए। आपको पता है जब रोटी फूलती है तो किस प्रकार जो है उसका टेस्ट होता है। तो इस प्रकार आपका भी रोटी फूलना ज़रूरी है। अगर आपकी रोटी नहीं फूलती तो आप समझ जाइएगा कि आप पक्का बाहर होने वाले हैं। तो ये होगी रोटी की बात। अब बात करते हैं ऑमलेट की। ऑमलेट बनाने के समय आपको क्या करना है, ऑमलेट के लिए जितना सामान दिया गया है, ऑमलेट में काफ़ी लोग जो है टमाटो का यूज़ कर रहे हैं, यानी टमाटर डाल दे रहे हैं। टमाटर मत डालिएगा दोस्तों, जितने आप सबको पता हो टमाटर जहाँ डाला जाता हो वहीं पे बनाइएगा, क्योंकि टमाटर जो डालने के बाद भी काफ़ी लोगों को पता है कि जो है सिलेक्शन रद्द कर दिया गया है। तो आप सिर्फ और सिर्फ जितनी चीज़ें यूज़ की जाती हैं ऑमलेट में, अगर आपको सादा ऑमलेट कहा गया तो आप सादा ऑमलेट बनाइए, अगर आपको कांदे वाला अगर कहा गया तो आप मिर्ची कांदा जो है आपका, जिसे हम प्याज भी कहते हैं, कांदा मैं इसलिए कहता हूँ दोस्तों कि हम जो है महाराष्ट्र के रहने वाले हैं, तो हम यहाँ मुंबई से वीडियो प्रोवाइड करते हैं, तो यहाँ पर प्याज को कांदा कहा जाता है। काफ़ी हमारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो हमसे इस बात पे बहस भी कर चुके हैं, सर आपको ये नहीं पता कि उसे प्याज कहते हैं, आप कांदा कहते हैं। तो ये अपने अपने एरिया जिसे हम कहते हैं सिटी शहर का होता है, बोली भाषा होती है, तो यहाँ पे कांदा कहा जाता है, इसलिए मैं भी कांदा ही कहता हूँ मोस्टली। तो ये ऑनियन आप समझ लीजिए इंग्लिश में या फिर हिंदी में प्याज। तो ये आपको प्याज, मिर्च जो है, नमक, मसाला जो भी आप डालते हैं ऑमलेट में, उसको अच्छी तरह से फेंट लीजिए। फेंटना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि आप जो नमक डालते हैं वो जो है जाके अंडे में एक जगह जमा हो जाता है, यानी थक्का जम जाता है, तो वो पोर्शन जो है बहुत कड़क हो जाता है, बहुत ज़्यादा नमक ज़्यादा होता है। तो ऑमलेट के बाद आपका नंबर आता है दोस्तों सब्ज़ी बनाना। सब्ज़ी बनाने में आपको लौकी काटना, भिंडी की सब्ज़ी बनाना, बैगन की सब्ज़ी बनाना, दही वड़ा जानते हैं आप, दही वड़ा बनाया जाता है। तो जो जो चीज़ें आपसे कही जाएंगी आपको बनाना है। और दोस्तों मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कहने वाला हूँ हमारे स्टूडेंट्स से कि हमारे जो सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनका कहना ये है कि सर अगर आपसे ज़्यादा काम ले रहा जा रहा है, जैसे कि आपने ऑमलेट बनाया, उसके बाद अगर आपसे कह देते हैं सर कि आप सब्ज़ी बना के बताइए, तो आप सब्ज़ी बना के बताइए। सब्ज़ी के बाद अगर आपको कहा जाता है कि आप दही वड़ा बनाइए या फिर कोई दूसरी रेसिपी का नाम दे देंगे, जो भी आपसे कहा जाए, अब जितना काम आप जैसे एक दो तीन चार अगर आपका हो जाए तो आप समझ जाइएगा कि आपका सिलेक्शन पक्का है। क्योंकि वहाँ पर जो है एग्जामिनर यही देखता है कि इन्होंने एक चीज़ में तो अपना जो है प्रेजेंस माइंड, प्रेजेंस ऑफ माइंड जिसे कहते हैं कि अपनी निपुणता दिखा दी कि एक चीज़ में कितना माहिर है। तो यही स्टूडेंट्स क्या अलग चीज़ करने में भी उतना ही माहिर है। तो यही चीज़ है जो आपको दर्शाती है कि आप जो हैं अलग बच्चों से, जो जो जितने बच्चे और हैं उनसे आप अलग हो रहे हैं वहीं से। क्योंकि जिन बच्चों को सिर्फ एक काम किया गया कि हाँ हो गया ठीक है, इस ओके ठीक है, आप हो गया जो भी काम है आपका दिया गया था, आपने आटा सान लिया, ओके ठीक है, आपको मार्क्स मिल गए। तो आप समझ लीजिए अगर आपको दूसरा काम या तीसरा काम नहीं दिया जा रहा है तो आपका जो है लगभग सिलेक्शन जो है ना के बराबर ही होता है दोस्तों। क्योंकि आपको ही पता है कि 400 में से सिर्फ तीन चार या पाँच स्टूडेंट पास हो रहे हैं, उससे ज़्यादा पास नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो इन स्टूडेंट्स को ये मौका मिलता है कि एक के बाद एक दूसरा काम बढ़ा दिया है, तो अपना सिलेक्शन आप वहीं से पक्का समझ लीजिएगा और अपने काम को अच्छी तरह से कीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने हमने सीखा कि किस प्रकार जो है आपको डॉक्यूमेंट से लेकर रहने तक कि आपको कैसे कैसे रहना है, क्या क्या आपको फैसिलिटीज़ मिलेगी गुरुद्वारे में, और साथ ही दोस्तों क्या एक्सपीरियंस होता है जो बच्चे सेलेक्ट होते हैं उनके अंदर क्या चलता रहता है, कितना वो अपने आप को रिलैक्स फील करते हैं, कितना वो नर्वस होते हैं, हमने सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको इन स्टूडेंट से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। बट अगर अभी भी कुछ डाउट्स है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन कीजिए, हम अपने जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनका नंबर हमारे पास है, हम उनसे उन चीज़ों को पूछ कर आपको फिर से बताएंगे। और साथ ही दोस्तों हमारी एनालिसिस चलती रहेगी क्योंकि हमारे क्लासेस में काफ़ी प्रोफेसर्स हैं, जैसे कि रेनू मैडम भी पढ़ाती हैं आपको। तो ये जो प्रोफेसर्स हैं ये अपने जो चीज़ें को एनालिसिस करते हैं, स्टूडेंट्स के दिमाग को अच्छी तरह से एग्जामिन करके जो है आपके लिए कुछ नया लाने की कोशिश करते हैं ताकि आपके पास वो चीज़ें अच्छी तरह से पहुंच सके और आप भी जो है RPF ancillary में अपनी एक सीट पक्की कर सकें। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। और दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है और साथ ही दोस्तों सरकारी नौकरी संबंधित नई नई जानकारियाँ भी मिलती हैं। Thank you so much दोस्तों।